अपनी लाइफ में हम खुश कैसे रहें, अपने मन को हम खुश कैसे रखें, कैसे अपने मन को हम हमेशा स्टेबल रखें, आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी। Hello, my nameisPriti and welcome to my channel Jazba. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं। अपनी लाइफ में खुश नहीं रहते हैं तो इसकी वजह हमारा मन होता है। हमारा मन ही है जो हमें खुश नहीं रहने देता है। हमारे आसपास जो चीज़ें होती हैं उसका असर हमारे मन पर पड़ता है, उसी के अकॉर्डिंग हमारा मन जो है वो फील करता है, जिससे हम अच्छा या बुरा फील करते हैं। हमारे चारों तरफ जो चीज़ें हो रही हैं उसे हम रोक नहीं सकते हैं। हम अपनी जिम्मेदारी ले सकते हैं लेकिन दूसरों की जिम्मेदारी हम नहीं ले सकते हैं। उस चीज़ को हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। चीज़ें हो रही हैं उसे हम रोक नहीं सकते हैं। हाँ, उसे रोकने की या उसे कम करने की कोशिश हम ज़रूर कर सकते हैं। हमारा मन हमसे कई बार ऐसी चीज़ें करवा देता है जिसकी वजह से हम अपनी लाइफ में काफ़ी प्रॉब्लम से घिर जाते हैं। और ऐसा तब होता है जब हमारा हमारे मन के ऊपर कंट्रोल नहीं होता है, तो हमारा मन जो है वो इधर-उधर भागता रहता है। अपने मन पर कंट्रोल करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। किसी भी बड़ी चीज़ को अचीव करने के लिए अपने मन पर कंट्रोल होना ज़रूरी है। ये भी सक्सेसफुल लोग हैं, ये लोग अपने माइंड पर अपना कंट्रोल करके अपनी लाइफ में हर चीज़ को बैलेंस कर पाते हैं। अपनी लाइफ को अपने हिसाब से चलाने के लिए या फिर लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम आए आपके ऊपर उस चीज़ का ज़्यादा इफ़ेक्ट ना पड़े, इसके लिए ज़रूरी है कि आपका खुद के ऊपर कंट्रोल हो। जब हमारे माइंड में फालतू की चीज़ें चलती रहती हैं या फिर हमारा मन जो है इधर-उधर भागता रहता है, तो ऐसे में हम कहीं भी फोकस नहीं कर पाते हैं। ऐसे में फिर हम दुनिया भर की प्रॉब्लम को खुद ही इनवाइट करते हैं अपनी लाइफ में। ऐसे में फिर हम स्ट्रेस रहते हैं और हम अपनी लाइफ में ग्रो भी नहीं कर पाते हैं। इससे ना आपकी प्रोफेशनल लाइफ अच्छी होगी और ना ही आपकी पर्सनल लाइफ अच्छी होगी। आपको अपने थॉट्स पर भी ध्यान देना है। आपके मन में कैसे थॉट्स आते हैं, आपके मन में थॉट्स आते हैं और आते रहेंगे, बट आपको क्या चीज़ें सोचनी है, कौन से थॉट को आपको अपने मन में एंट्री देनी है, इस चीज़ के ऊपर आपका कंट्रोल हो सकता है। कौन सी चीज़ें आपको सोचनी है और कौन सी चीज़ें हैं जिसके ऊपर आपको ध्यान नहीं देना है, ये चीज़ें आपके ऊपर हैं। ये चीज़ें आप कर सकते हैं अपने फोकस लेवल को बढ़ा करके। जिन चीज़ों से आप घिरे रहेंगे या जिन चीज़ों में आप लगे रहेंगे, जिस चीज़ पर आप कंसंट्रेट करेंगे उसी से रिलेटेड थॉट्स भी आपके मन में आएंगे। अपने कंसंट्रेशन को बढ़ाने के लिए आप मेडिटेशन करिए। जिस चीज़ पर आप कंसंट्रेट करना चाहते हैं उस चीज़ से आप कनेक्ट रहिए, उस चीज़ के आस-पास रहिए। धीरे-धीरे करके फिर वही आपके लाइफ का हिस्सा बन जाएगा, वही चीज़ें आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाएगी और आप उसी चीज़ को हमेशा ही करना चाहेंगे। फालतू के थॉट्स को अटेंशन ना दें।
जब आप ये सोचते हैं कि आपको ये चीज़ नहीं सोचनी है तो वो चीज़ आपके माइंड में ज़्यादा आती है, उस चीज़ को आप ज़्यादा सोचने लगते हैं। तो अपने माइंड पर प्रेशर मत डालिए। जैसे कोई इंसिडेंट है जो आप याद नहीं करना चाहते हैं, या फिर कोई पर्सन है, कोई मोमेंट है जिसके बारे में आप बिल्कुल भी सोचना नहीं चाहते हैं, आप उस चीज़ को बिल्कुल ही रोकते हैं। ऐसे में आप एक तरीके से अपने माइंड को अटेंशन देते हैं उस चीज़ के लिए। अपने आप को फ्री रखिए, छोड़ दीजिए उस चीज़ को, जो भी चीज़ें आ रही हैं आने दीजिए। जब आप किसी चीज़ को अटेंशन नहीं देंगे तो धीरे-धीरे करके वो अपने आप ही कम हो जाएगा। आप ये सोचिए कि कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको डिस्टर्ब कर सके। आप खुश हैं और हमेशा ही खुश रहेंगे। ये चीज़ें आपको खुद से कहनी हैं और फील करनी है। जब आप इस तरीके की चीज़ों को फील करेंगे या खुद से कहेंगे तो अच्छी चीज़ें ही आपके दिमाग में आना स्टार्ट हो जाएगा। आप खुश रहने का कोई ना कोई बहाना ज़रूर ही ढूंढ लेंगे। अगर आप खुश रहना चाहते हैं तो कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको खुश रहने से रोकती हो। आप किसी ना किसी तरह से अपने आप को खुश रख ही लेंगे, क्योंकि खुशी जो है वो हमारे अंदर होती है। जब हम अंदर से अच्छा फील करते हैं या फिर हम खुश रहना चाहते हैं तो हम ज़रूर से ज़रूर खुश रहते हैं। कैसी भी सिचुएशन हो, कैसी भी टाइम चल रहा हो, उसमें भी हम खुश ज़रूर रह लेते हैं। जब बुरा टाइम आता भी है तो हम थोड़ा सा डिस्टर्ब होते हैं, पर बहुत ही जल्दी हम अपने आप को फिर से रिकवर कर लेते हैं। जल्द ही हम उससे बाहर आ जाते हैं और पहले की तरह अपनी लाइफ को हम जीने लगते हैं, क्योंकि हम खुद उस बुरे टाइम से बाहर निकलना चाहते हैं। हम खुद खुशियों को ढूंढते हैं। जैसे आप दुनिया भर की परेशानियों से अपने आप को दूर रखते हुए अपने आप को स्टेबल रख पाएंगे और अपने आप को आप खुश रख पाएंगे और फ्री रख पाएंगे।